जी जागरण के सभी दर्शकों को हमारा नमस्कार। हमारे विशेष लाइव कार्यक्रम भृगुनाड़ी ज्योतिष में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं पुष्पेंद्र आर्य और मेरे साथ हैं देश के जाने माने ज्योतिषाचार्य Dr. Shanker Adawal. मित्रों, ज्योतिष विज्ञान जातक से मेदनीय तक की एक ऐसी यात्रा है जिसमें आपकी जिंदगी का हर्फ दर हर्फ, अक्षर दर अक्षर आपकी जिंदगी का पता चलता है। आपकी जिंदगी के उतार चढ़ावों का, आपकी जिंदगी में आने वाले सभी सुख और दुख भरे क्षणों के बारे में आप जान सकते हैं। आप अपने भूत, भविष्य और वर्तमान के बारे में जान सकते हैं। इस यात्रा में आप पूछते हैं प्रश्न और जवाब देते हैं हमारे विशेषज्ञ Dr. Shanker Adawal. तरीका आप जानते ही हैं, आप देश में हमें कहीं से भी फोन करना चाहें तो मिलाइए zero one two zero four six nine eight zero two nine. हमारा दूसरा नंबर है zero one two zero four six nine eight zero three zero. आप इस कार्यक्रम में एसएमएस के माध्यम से भी शामिल हो सकते हैं। हमें एसएमएस कीजिए, अपने मोबाइल में टाइप कीजिए एन ए डी I यानी नाड़ी, दीजिए स्पेस, आपकी जन्म की तिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका प्रश्न, आपका नाम अभी भेजिए five seven five seven five पर। मित्रों, आप इस कार्यक्रम में शामिल हैं और पिछले एपिसोड्स में आपने देखा है कि हम आपके ज़ोडिएक साइन पर चर्चा कर रहे हैं। इन ज़ोडिएक साइन पर Dr. Shanker Adawal जी की कुछ पुस्तकें प्रभात प्रकाशन दिल्ली ने प्रकाशित की हैं, जिसको वार्षिक फलादेश के रूप में आज देश में ये पुस्तकें लोकप्रिय हैं। आज हम बात करेंगे टॉरस राशि के बारे में, यानी वृषभ। वे जातक जिनका जन्म होता है 20 अप्रैल से लेकर 20 मई के मध्य, वे सभी कहलाते हैं टॉरस यानी वृषभ जातक। कैसे होते हैं वृषभ जाति, वृषभ राशि के लोग, क्या-क्या उनकी विशेषताएं होती हैं, किस तरह का उनका स्वभाव, आचरण और बाकी चीजें, इसके बारे में हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। इस कार्यक्रम में वृषभ जातक भी विशेष रूप से शामिल हो सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत डॉक्टर साहब आपका।
नमस्कार, कैसे हैं?
नमस्कार, बहुत अच्छे। वृषभ की जब बात करते हैं, टॉरस की, जो हमने आज चुना है अपना एक साइन, एक, एक जो जोडियक हमने चुना है, इसके बारे में अगर पूछा जाए तो पहला प्रश्न यही बनता है कि ये लोग कैसे होते हैं।
जो टॉरस साइन के लोग होते हैं इनका तो अधिपति होता है, लॉर्ड जिसे कहते हैं इंग्लिश में, वो शुक्र होता है।
जी जी।
तो पिछली बार हमने चर्चा करी थी एरीज राशि की, इनकी इसके पहले जो राशि होती है जन्म के हिसाब से वो एरीज होती है।
जी। जी जी। जी।
तो एरीज होते हैं बहुत एग्रेसिव होते हैं, एकदम से बिल्कुल एग्रेशन में आ जाते हैं।
जी जी।
तो ये टॉरस भी इज अ राशि जो शुक्र है, मगर एग्रेसिवनेस इनके अंदर बहुत होती है।
हम्म जी।
बट वो ऐसी एग्रेसिवनेस होती है क्योंकि शुक्र इनका अधिपति है कि एग्रेसिवनेस अंदर होती है और बाहर से ये शांत होते हैं।
हम्म जी।
तो ये एक ऐसा राशि है जो कि अपने एग्रेशन को चैनलाइज कर देता है इन द राइट वे.
जी। हाँ हाँ।
जब लोगों से व्यवहार करता है, तो शुक्र व्यवहारिकता का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट प्लैनेट होता है, तो जब ये बात करता है तो अपने को चैनलाइज कर देता है।
जी।
जो चीज़ नहीं बोलना है वो बोल, नहीं बोलते हैं, जो चीज़ बोलना है वो बोलते हैं, सोच के बोलते हैं, गुस्सा आया तो मुक्का नहीं मारेंगे।
हम्म।
तो उस तरीके से एक अर्थली साइन है, प्रैक्टिकल साइन है, और बहुत ही मेरे हिसाब से, मेरा स्वयं का ये है, जो टॉरियंस होते हैं, they are the most successful people, the most intelligent people and the most grounded people.
जी जी। जी। ji.
तो ये सारे राशियों में आज की, आज के वातावरण को देखते हुए और जिस तरह आदमी को सक्सेसफुल होना, उसके लिए बहुत ही अच्छी राशि, सही राशि है।
जी जी। सबसे सही साइन इसको कह सकते हैं। बहुत सारी चीजें आपकी इस जवाब के साथ जन्मती हैं और जो मेरे मन में है, मेरे जहन में है, अभी आपसे चर्चा को बनाए रखेंगे, आपसे पूछूंगा और भी चीजें। अभी एक दर्शक हमारे साथ जुड़ी हैं शिमला हिमाचल प्रदेश से रीना जी, उनको शामिल करते हैं। हेलो, नमस्कार, स्वागत है रीना जी आपका हमारे कार्यक्रम में।
हेलो, नमस्कार जी। मैं अपने रिलेटिव के बारे में पूछना चाहती हूँ कि उनका डाइवोर्स कब तक हो जाएगा, कि होगा नहीं नहीं।
हम्म। पूछिए पूछिए।
जन्मतिथि बताइए।
ये 26 नवंबर 1969।
26 नवंबर 1969।
हाँ जी।
समय बताइए।
ये पौने आठ और सवा आठ के बीच में शाम का है जी।
7:45 टू 8:15 पीएम।
हाँ,
1969।
हाँ जी, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर, 1969, सात बजकर पैंतालीस मिनट से आज आठ बजकर पंद्रह मिनट के बीच में शाम को।
हम्म।
कहां पे है, जन्म स्थान क्या है?
ये डिस्ट्रिक्ट सोलन है जी, वहाँ पंजैरा है नालागढ़ के पास।
सात बजे पैंतालीस सुबह,
आ, शाम को 7:45 टू 8:15 पीएम।
शाम को जी।
सोलन जिला पड़ता है।
हाँ सोलह है, ठीक है
डिस्ट्रिक्ट सोलन है जी, नालागढ़ के पास
ठीक
ठीक है,
पंजैरा है।
ठीक है ठीक है, जिले से काम चल जाएगा जी।
सोलह ठीक है।
सवाल पूछिए। सवाल है आपका कि ये अलग कब हो जाएंगे वैवाहिक जीवन में, ये पूछना चाहती हैं
हाँ जी।
जी।
इनका डाइवोर्स कब तक हो जाएगा, कि होगा या नहीं होगा?
देखिए, इस टाइम जो स्थिति चल रही है बहुत ही टेंशन वाली चल रही है। यहां तक भी हो सकता है कि मतलब नीचता की एक चरम सीमा, मतलब नीच कर्म, आत्म लड़ाई झगड़ा, आगे राहु है, जुपिटर मंगल के ऊपर ट्रांजिट कर रहा है, उसका डिपॉजिटर शनि है जो कि नीच का होकर रेट्रोग्रेड बैठा हुआ है। तो इस समय तो लड़ाई झगड़ा टेंशन सब कुछ चलेगा। और मेरे हिसाब से ये जब तक ये जुपिटर राहु को क्रॉस नहीं करेगा, करीब करीब इनका जो राहु है 24 डिग्री पे है, तो दो हज़ार दो हज़ार दस के अंत के बाद इनका सुलह होगा, 2011 में होगा। अभी ये साल और अगले साल में काफी टेंशन और काफी प्रॉब्लम रहेंगी। अभी है कि नहीं है सब प्रॉब्लम्स आपके? हेलो,
तो है जी, वो किसी और लड़की से शादी करना चाहते हैं, क्या उससे हो जाएगी उसकी शादी?
कहते हैं ये बात तो ठीक है, लेकिन किसी और लड़की से विवाह करना चाहते हैं
विवाह करना चाहते हैं वो होगी, मगर दो साल 2011 में होगी।
2011 में होगी। कोई उपाय इनको बताना चाहेंगे इससे, जो ये दिक्कत वाला समय आपने बताया, इससे थोड़ा उभरने के लिए?
इससे उभरने के लिए जो उपाय इनका है, अगर ये रोज वो ये जो होता है नहीं केसर का तिलक अगर रोज लगाएं ये जो भी हैं, तो उससे इनका जो इच्छा है ये पूरी होगी।
तिल, केसर का तिलक जी,
और थोड़ा अगर मिलजुल के काम कर लें लड़ाई झगड़े के बिना तो अच्छा रहेगा, मगर जो जो लिखा है भाग्य में तो होगा।
वो होना है जी।
होता
ज्योतिष में दूध का दूध पानी का पानी, जो परमात्मा ने लिखा है, जो रचना है, वो होकर ही रहती है। फिर भी उन उसके जो नकारात्मक प्रभाव है उनको आप थोड़ा कम कर सकते हैं, उसमें ज्योतिष आपके मददगार होने की भूमिका करता है। आपके लिए बताया गया कि आपके सुपुत्र यदि केसर का तिलक माथे पर लगाते हैं तो सहजता के साथ उनका जीवन होगा और दो साल के बाद वो जिससे लड़की से शादी करना चाहते हैं संभवतः उससे विवाह हो भी जाएगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके लिए। डॉक्टर साहब, जब हम ज़ोडिएक साइन की बात करते हैं तो हर राशि के अनुसार कोई ना कोई एक सिंबल हमने चुना है। किसी में तराजू है, किसी में जो है कैंसर में बिच्छू है, तो किसी मतलब वृश्चिक में कैंसर में जो कर्क है। अभी इसमें जो है ये नंदी या सांड जिसको हम कहते हैं वृषभ, बुल, ये है
बुल है, बुल। टॉरन जो होते हैं वो बुल इसलिए हैं क्योंकि शुक्र इनका अधिपति है।
जी, बहुत पावरफुल होते हैं
मैंने आपको बताया पावरफुल, मगर एनर्जी इनमें बहुत होती है।
जी
और हर टॉरस का आदमी काफी सुडौल होगा, चाहे कोई भी हो, उसमें जो उसकी जो बॉडी स्ट्रक्चर होगी ना वो काफी ठीक ठाक होगी।
जी जी। जी। शारीरिक संरचना उसकी बिल्कुल संतुलित होगी जी।
शायद अगर हाँ ये नहीं कि नीचे पतला ऊपर मोटा ऊपर मोटा, और मैस्कुलिन होंगे, अच्छे होंगे, एरीज जैसे होते हैं बट वेरी ग्राउंडेड।
हाँ जी,
तो इनका बुल है। मगर टॉरेंस में दो हैं, एक तो टॉरेंस जो बुल होते हैं जो कि they attack and they you know but they very intelligent, काम करने की क्षमता, हाँ बहुत ही बुल का जैसे फिर छोड़ते नहीं।
हम्म जी, लेकिन इनिशियली नहीं करते अटैक, बहुत ही प्रॉपर, हाँ, लेकिन जब करते हैं तो फिर <laughs> छोड़ते नहीं है
मगर टॉरन में एक बुल के अतिरिक्त एक जानवर होता है ऑक्स।
जी।
जो ऑक्स होता है उसमें बुल की सारी शक्तियां होती हैं, मगर बहुत ही शांत होता है।
हम्म हम्म
तो जिनमें वो ऑक्स वाला, वो अब ऑक्स को हिंदी में क्या कहते हैं मेरे को नहीं पता, ऑक्स नहीं जानवर होता, बुल, बुल का ही दूसरा रूप होता है ऑक्स कहते हैं उसे।
जी जी जी, हाँ जी, हाँ जी, जी जी जी
जो जो ऑक्स के जैसे होते हैं they are very very successful.
जी, यानी कि अगर उसमें थोड़ा सा अंश ऑक्स का आ जाता है तो वो और भी ज्यादा कामयाबी की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इनके ये तो आपने बताया इनके चरित्र चारित्रिक विशेषताओं के बारे में, कैसे होते हैं, क्या इनकी क्षमताएं होती हैं। इनका जो व्यक्तिगत जीवन होता है, जिसमें दाम्पत्य जीवन की यदि बात करें, उसके बारे में कुछ हमें बताएंगे, किस तरह के होते हैं वृषभ?
इनका जो दाम्पत्य जीवन होता है, इनका शुक्र इनका लॉर्ड होता है, अगर हम लें तो लग्न का लॉर्ड होता है, और इनके ऑपोजिशन साइन जो होता है, जो मैरिज का है, वो होता है it is governed by Mars.
जी।
तो इनकी जो मैरिड लाइफ जो होती है वो they like to be very, even in the marriage life they want to be कि भाई भा मतलब इसमें उसमें कोई जुपिटेरियन ये नहीं कि एक जीवन इस तरह, दे फन लविंग, जैसे कि मैरिज लाइफ को खूब अच्छी तरह लीड करो, अपनी आप पिक्चर भी देखो, जाओ भी, थोड़ा पिकनिक में भी जाओ, पार्टीज में भी जाओ, इस टाइप का होता है।
जी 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 हम्म
एंड अगर ऐसा नहीं हो तो ये थोड़े दुखी हो जाते हैं।
हम्म जी, मतलब जिंदगी के जो आनंद है, जिंदगी का जो उल्लास है, उसको ये एंजॉय करते हैं और उसके साथ अपनी गति बनाकर रखते हैं।
हाँ।
वृषभ राशि के जातकों पर आज हमारी विशेष रूप से चर्चा है, यानी जिन जातकों का जन्म अप्रैल 21 से मई 21 के बीच हुआ है वे सभी होते हैं टॉरस। वृषभ किस प्रकार के का उनका उनका जीवन होता है, किस तरह की उनकी अभिरुचियां होती हैं, क्या चीजें वो पसंद करते हैं और क्या चीज उनको नापसंद होती है, इस सब पर भी हम चर्चा को बनाए रखेंगे। अभी बहुत सी बातें हमने Dr. Shanker Adawal जी से जानी है वृषभ जातकों के बारे में। अभी एक कॉलर है हमारे साथ, स्वाति मुंबई से, उनको शामिल करते हैं। हेलो,
हाँ hello sir।
good morning Swati ji, कैसी हैं आप?
हाँ बोलो।
हाँ बहुत अच्छी हूँ सर, पर
स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
थैंक यू सर. मेरा आज लकीली नंबर लग गया, मतलब कभी लगता नहीं है।
आपने पहले भी कभी कोशिश की है?
काफी टाइम की है पर मैं
असल में देश और दुनिया से फोन आते रहते हैं तो ये स्वाभाविक बात है। सवाल पूछ सकती हैं अभी आप?
हाँ सर, मैं मेरे भाई के बारे में पूछना।